नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम इस वीडियो में अग्निवीर 2023 से संबंधित जो Expected Cutoff है फिजिकल के लिए और फाइनल के लिए उसकी चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूं वीडियो आप अंत तक देखेंगे और यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, अगर बात की जाए अग्निवीर 2023 की, तो गवर्नमेंट ने जो नोटिफिकेशन निकाला था उस नोटिफिकेशन के अनुसार आपका जो एग्जाम है वो 12 से 25 अप्रैल के बीच में होना था, जो पहले नोटिफिकेशन निकाला गया था। लेकिन वास्तविक रूप में आपका जो पेपर कंडक्ट हुए हैं वो 17 से 26 अप्रैल के बीच में होने हैं, ठीक है। मतलब एक दिन और बचा हुआ है और वो आपका जो है खत्म हो जाएगा। मतलब टोटल आपका 17 से 26 अप्रैल के बीच में पेपर हुआ है और पहले जो डेट थी वो 12 से 25 अप्रैल थी, मतलब थोड़ा सा पांच दिन आपका जो है, पांच दिन आपका जो है थोड़ा सा डिले हुआ है, ठीक है। पेपर की अगर बात की जाए, जो अभी तक पेपर हुए हैं आपका जो है रिटर्न जो पेपर हुए हैं अग्निवीर के लिए, उसमें अगर देखा जाए तो पेपर का जो लेवल था दोस्तों वो बहुत ज्यादा हार्ड नहीं था, वो नॉर्मल था, इसीलिए आप उसे इजी माध्यम में रख सकते हैं कि हाँ पेपर जो है उसका लेवल कैसा था, इजी था, बहुत ज्यादा हार्ड जो है हम उसमें नहीं, इस कैटेगरी में नहीं रख सकते, इसलिए हम पेपर को ईजी कैटेगरी में रख रहे हैं। और उसके अनुसार जो है हम अगर Expected Cutoff की बात करें, सबसे पहले फिजिकल की, है ना भाई, आपको जो है सबसे पहले तो देखो फिजिकल का एक चीज आपको दिमाग में क्लियर रखना है कि पहले आपके फिजिकल का आपका जो है कट ऑफ देखनी है आपको, और जब फिजिकल की कट ऑफ हो जाएगी उसके बाद आपको फाइनल की देखनी है। तो ये याद रखो कि आपका जो कट ऑफ है फिजिकल के लिए 50 क्वेश्चन थे और 50 क्वेश्चन अगर दो नंबर के हिसाब से आपके थे तो टोटल आपके 100 मार्क्स का पेपर था, है ना। अब इस 100 मार्क्स में आप ये मानकर चलो कि मिनिमम आपका जो है वो 20 क्वेश्चन तो आपके सही होने चाहिए, मतलब आपका जो 40 मार्क्स है ये आपका मिनिमम है, मिनिमम क्वालिफाइंग है कि इतना आपका आना ही चाहिए क्वालिफाई करने के लिए। कितना आना चाहिए, 40 मार्क्स आने चाहिए, मतलब 20 आपके जो है क्वेश्चंस जो है वो आपके सही होने चाहिए। माइनस मार्किंग 1/4 है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। Minus marking, negative marking 1/4 है, ठीक है। तो आपका जो है 20 क्वेश्चन तो आपको सही होने चाहिए और इस प्रकार से माइनस मार्किंग को भी अगर आप एड ऑन करते हैं तो 40 मार्क्स तो आपके आने ही चाहिए फॉर द फिजिकल. अब बहुत सारे बच्चों के दिमाग में ये होगा कि सर फाइनल हमारा सिलेक्शन इतने नंबर में हो जाएगा क्या, क्या हमारे 20 क्वेश्चन सही होंगे तो हमारा फाइनल हो जाएगा? नहीं, देखिए आपको याद रखना है कि 40 जो आपके क्वेश्चन, 40 जो आपके मार्क्स हैं ये आपको क्वालिफाइंग कराएंगे फिजिकल के लिए, लेकिन अगर आपको फाइनल में सिलेक्शन लेना है तो इतने कम नंबर में तो आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा। हाँ, अगर आपके मिनिमम इतने हैं तो आप फिजिकल की तैयारी जरूर चालू कर सकते हो, लेकिन फाइनल में आपका सिलेक्शन होगा या नहीं ये बहुत आपका जो है रियर है, बहुत मुश्किल है क्योंकि नंबर बहुत कम है। अगर फाइनल की बात की जाए, कंप्लीट आपके सिलेक्शन की बात की जाए, अग्निवीर 2023 की अगर बात की जाए तो दोस्तों आपके कम से कम 33 से 38 क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। इसका मतलब आपका जो फाइनल सिलेक्शन है वो लगभग 66 से 76 मार्क्स के बीच में होगा।
कितने के बीच में होगा? छाछठ से छिहत्तर आपके जो है आपके ये नंबर आने चाहिए। 40 सिर्फ मिनिमम है। अगर छाछठ से छिहत्तर के बीच में आपका आ रहा है तो फिर आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। लेकिन अभी आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है भाई? सबसे महत्वपूर्ण अभी आपके लिए यह है कि आपको फिजिकल की तैयारी करनी है या नहीं। उसके लिए मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आपके मिनिमम 40 से 42 नंबर आ रहे हैं निगेटिव हटाकर, ठीक है, सब कुछ माइनस करके अगर 40 से 45 के बीच में हैं आप, ठीक है, प्लस माइनस वो पांच का जो गेम है आपका, 40 से 45 के बीच में अगर आप हैं तो आप फिजिकल की तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। अब बात आती है कि सर रिजल्ट कब तक आएगा, तो रिजल्ट देखो जो नोटिफिकेशन है गवर्नमेंट ने जो बताया है उस अनुसार आपका 20 मई के आसपास आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए। उम्मीद है गवर्नमेंट इसमें कोई डिले नहीं करेगी, क्योंकि अगर आप पेपर की डेट की बात करो तो पेपर भले ही आपका जो है पांच दिन लेट हुआ, लेकिन समाप्ति जो है 25 की जगह 26 को हो गई, मतलब प्रारंभ में पांच दिन लेट हुआ लेकिन लास्ट में वो कवर अप हो गया। तो पेपर का जो रिजल्ट है वो भी ज्यादा लेट नहीं होगा, क्योंकि आपका सेना का मामला है, ज्यादा इसमें आपका जो है डिले होना संभव नहीं है। तो आपका 20 मई के आसपास तक जो है वो जैसा गवर्नमेंट ने बताया है आपका रिजल्ट आ जाएगा। और अगर फिजिकल की बात की जाए तो मैं फिर से आपको कह रहा हूं कि अगर आपके मिनिमम 40 आपके या 40 से 45 मार्क्स आ रहे हैं तो आप फिजिकल की तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा और चैनल को आपने सब्सक्राइब किया होगा। धन्यवाद।